Hello दोस्तों, मैं हूँ Shiuly और आप सबका स्वागत है मेरी किचन में। आज हम बनाएंगे मसाला गोभी, वो भी महाराष्ट्रियन स्टाइल में, बहुत ही सिंपल तरीके से। सबसे पहले हम क्या करेंगे, मसाला तैयार कर लेंगे। और मसाले के लिए मैंने लिया है यहाँ पर 2 बड़े साइज़ के प्याज, 2 छोटे साइज़ के लहसुन पूरे ले लिए मैंने, 1.5 इंच जितना अदरक लिया है मैंने और थोड़ा सा सूखा नारियल लिया है, 1/4 कप जितना होगा। तो इन सबको हमें भून लेना है। तो भूनने के लिए हमें जाना है कढ़ाई के पास। तो हीट मैंने चालू कर दिया है और कढ़ाई में हम तेल डाल देंगे। थोड़ा सा ही तेल डाला है मैंने और तेल को हल्का गर्म होने देंगे। उसके बाद डाल देंगे 2 टेबलस्पून साबुत धनिया और 1 टेबलस्पून साबुत जीरे। अभी जीरे और धनिया को हल्का सा भून लेंगे, जब तक भुनी हुई सी खुशबू नहीं आ जाती तब तक। कलर भी थोड़ा सा डार्क हो जाएगा। देखिए कलर थोड़ा सा डार्क हो चुका है। अभी ये जो कटे हुए मसाले हमने लिए थे ये हम पूरा डाल देंगे। अलग-अलग डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, एक साथ डालेंगे और जब तक कलर अच्छा सा ब्राउन नहीं हो जाता तब तक के लिए भून लेंगे। हीट को लो टू मीडियम पर रखेंगे, मीडियम पर रख सकते हैं। देखिए दोस्तों, कलर अच्छा सा ब्राउन हो चुका है और अच्छे से सब कुछ भून भी गए हैं। अभी हम इनको निकाल लेंगे। निकाल के ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद पीस कर अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे, स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो कढ़ाई में हम फिर से तेल डालेंगे, रिफाइंड ऑयल, चाहे तो सरसों का तेल डाल सकते हैं। और ये देखिए गोभी, यहाँ पर 300 ग्राम गोभी है। देखिए साइज ऐसे मैंने काटा है और काट कर अच्छे से धो लिया है, धोकर पानी झड़ा कर लिया है। तेल में मैं गोभी डाल दे रही हूँ और पानी झड़ा कर अभी अभी लिया है तो थोड़ा बहुत पानी रह गया है इसमें, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। थोड़ा सा स्टर कर लेते हैं। थोड़ी देर बाद ये पानी सूख चुका है, जो पानी धोने के वजह से आया था। तो पानी सूखने के बाद हम यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक और हल्दी डालेंगे। थोड़ा सा हाफ टी स्पून मैंने हल्दी डाला है। हीट को मीडियम पर रखकर अच्छे से भून लेंगे जब तक कि ऊपर से काला काला सा स्पॉट नहीं दिखता। ये देखिए ऊपर से काला काला, मतलब काला नहीं है, डार्क ब्राउन कलर के स्पॉट्स दिख रहे हैं, मतलब हमारे जो गोभी है ये अच्छे से भून चुकी है। अभी इसके अंदर हम जो मसाला भून कर रखा था और उसका पेस्ट बना कर लिया है मैंने, ये देखिए। तो ये पेस्ट बनाना मैंने दिखाया नहीं आपको, दिखाने की ज़रूरत भी नहीं है, इसलिए मैंने ऐसे ही बना लिया है। और अभी गोभी के अंदर ये मसाला डाल देना है। थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं और मिक्सर जार को धोकर थोड़ा सा पानी भी डालेंगे ताकि मसाला वेस्ट ना हो और यह भी भूनने में आसानी हो जाएगी। देखिए मैंने पानी डाल दिया है, थोड़ा सा अच्छे से मिला लेंगे।
और अभी हमें दो चीज़ डालना बाकी है, वो है स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला। अपने स्वाद के हिसाब से लाल मिर्च पाउडर डाल लीजिए और डालेंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला। अच्छे से मिला लेंगे और ढक ढक कर पकाएंगे जब तक कि ये पानी सूख नहीं जाता और ऊपर से तेल नहीं दिखने लग जाता। देखिए दोस्तों, पानी पूरा ही सूख चुका है और थोड़ा थोड़ा तेल भी दिख रहा है और मैंने इतना तेल डाला नहीं है, इसीलिए ज़्यादा दिखने वाला नहीं है। मिला लेंगे थोड़ा सा और अभी हम ग्रेवी के लिए पानी डाल देंगे। अपने हिसाब से पानी डालिए, अगर थोड़ा पतला चाहते हैं तो थोड़ा ज़्यादा डालिए, अगर थोड़ा गाढ़ा रखना चाहते हैं तो थोड़ा कम डालिए। मैं थोड़ा गाढ़ा ही रखने वाली हूँ, ज़्यादा पतला नहीं करूँगी। थोड़ी देर के लिए ढक देंगे ताकि जल्दी उबाल आ जाए। देखिए दोस्तों, अच्छा सा उबाल आ चुका है। अभी आप चाहे तो खुला भी पका सकते हैं या चाहे तो ढक ढक कर भी पका सकते हैं। मैंने ज़्यादा पानी नहीं डाला है तो खुला पकाऊंगी तो बहुत ज़्यादा सूख जाएगा, इसलिए मैं ढक ढक कर पका रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, अभी गोभी हमारी गल चुकी है बहुत अच्छे से। बीच में मैंने 2-3 बार ढक्कन हटाकर चला दिया था और चेक भी किया था। तो अभी हमारी गोभी अच्छे से गल चुकी है और हमारा काम भी हो चुका है, अभी इतना कुछ काम नहीं है। तो यहाँ पर आपको चाहिए फ्रेश हरा धनिया, जो कि मेरे पास नहीं है तो मजबूरन मैं स्किप कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं हीट बंद कर दूँगी और थोड़ी देर के लिए ढक कर रख दूँगी। देखिए दोस्तों, थोड़ी देर बाद सब्जी का कलर बहुत ही खिलकर आया है और हमारी सब्जी सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। अभी हम चलिए सर्व कर लेते हैं। बहुत ही सिंपल सी recipe है और खाने में बहुत ही मज़ेदार है। रोटी के साथ खाए या चावल के साथ, दोनों के साथ ये बहुत ही अच्छे से चलती है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको भी बहुत पसंद आएगी। और अगर recipe ट्राई करते हैं तो कमेंट करके बताना मत भूलिएगा कि आपको कैसी लगी। आज के लिए यहाँ तक ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए सेफ रहे, स्वस्थ रहे और खाते रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye.